आकाशवाणी Bhopal से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। सबसे पहले मुख्य समाचार। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने तुलसी के बीज और मशरूम सहित तेईस लघु वन उत्पादों को न्यूनतम समर्थन मूल्य सूची में किया शामिल। टिड्डी दलों पर नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार ने ड्रोन के साथ हेलीकॉप्टर से कीटनाशकों के छिड़काव का लिया निर्णय। मुख्यमंत्री ने कहा, विद्यार्थियों का भविष्य तभी खतरे में होगा जब उनकी परीक्षा रद्द कर जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। प्रदेश में कोविड नाइन्टीन के साढ़े सात हजार मरीजों में से अब तक चार हजार से ज्यादा हुए स्वस्थ, वहीं देश में डेढ़ लाख से ज्यादा कोरोना संक्रमित। और छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत प्रमोद कुमार जोगी का रायपुर में निधन, कल गौरेला में होगा अंतिम संस्कार। अब समाचार विस्तार से। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने तेईस लघु वन उत्पादों को न्यूनतम समर्थन मूल्य सूची में शामिल किया है। इनमें वन तुलसी के बीज, वन जीरा, मशरूम, काला चावल और जौहर चावल जैसी वस्तुएं शामिल हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रकोप को देखते हुए इन तेईस वन उत्पादों को सूची में शामिल करने का फैसला किया गया है, जिससे सूची में शामिल इन वस्तुओं की संख्या तिहत्तर हो गई है। टिड्डी दलों पर नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार ने हेलीकॉप्टर से कीटनाशकों के छिड़काव का निर्णय लिया है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि ऊंचे पेड़ों और दुर्गम क्षेत्रों में कीटनाशकों के छिड़काव के लिए ड्रोन का उपयोग करने के साथ ही हेलीकॉप्टर की सेवाएं लेने की भी तैयारी की जा रही है। इस कीट के नियंत्रण के लिए ग्यारह नियंत्रण कक्ष स्थापित कर विशेष दलों की तैनाती कर उनके साथ अतिरिक्त कर्मचारी भी लगाए गए हैं। शिवपुरी में कृषि उप संचालक यूएस तोमर ने बताया कि टिड्डियों को रोकने के लिए स्थानीय स्तर पर भी प्रयास किए जा रहे हैं।
सो रेवेन्यू और कृषि विभाग की टीम द्वारा फायर ब्रिगेड और जो ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रेयर थे उन यंत्रों द्वारा रात को बारह बजे से लेकर के तीन बजे तक ऑपरेशन किया गया। उसमें करीब पचास से साठ परसेंट इल्ली को जो है मार गिराया गया। शेष अभी ऑपरेशन चालू है।
आगरमालवा जिले की तेईस बैंक सखियां ग्राम स्तर पर ही ग्रामीणों के बैंक खातों की धनराशि निकासी की सुविधा उनके घरों तक दे रही हैं, ताकि लोगों को अनावश्यक रूप से बाहर न निकलना पड़े। पेश है एक रिपोर्ट।
इस बारे में बीसी सखी अनीता नागदिया ने बताया।
मैं गांव गांव जाके बैंक सखी का काम करती हूँ। घर घर जाके पेंशन, जनधन और किसान सम्मान निधि के पैसे निकालती हूँ ताकि गांव के लोगों को बैंक तक न आना पड़े।
घरों तक पहुंची बैंकिंग सुविधा से जहां एक ओर बैंकों में लगने वाली भीड़ में तो कमी आ ही रही है, तो दूसरी ओर ग्रामीणों को हो रहे लाभ के बारे में ग्रामवासी शंभूलाल सोलंकी ने बताया।
इससे हमको बैंकों के चक्कर नहीं काटने पड़ते हैं, भीड़ भड़ाके इलाके से वो बच जाते हैं।
राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की जिला प्रबंधक रीना कुमारिया ने आकाशवाणी को बताया कि कियोस्क संचालन से बीसी सखियों को रोजगार भी मिला है।
कोरोना के दौरान लगभग दो करोड़ का जो है बैंक सखी के माध्यम से जो ट्रांजेक्शन का कार्य किया गया। मैं जहाँ बैंक सखी को कमीशन तो प्राप्त होता ही है और उनको रोजगार प्राप्त हो रहा है।
बैंक सखियों द्वारा अपने मूल दायित्वों के साथ साथ ग्रामीणों को कोरोना संक्रमण से जागरूक भी किया जा रहा है। आगर मालवा से मैं महेश शर्मा।
मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने आज कहा कि विद्यार्थियों का भविष्य तभी खतरे में होगा जब उनकी परीक्षा रद्द कर जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। श्री चौहान ने ट्वीट के जरिए कहा कि छात्र छात्राओं ने इतनी मेहनत और लगन से साल भर जो पढ़ाई की है उसकी परीक्षा होना अत्यंत आवश्यक है। उनकी परीक्षा नहीं लेकर और जनरल प्रमोशन देकर उनका आगे का जीवन बर्बाद नहीं किया जा सकता। कटनी के जिला न्यायालय में आज जिला एवं सत्र न्यायाधीश अजय कुमार पालीवाल ने ई सेवा केन्द्र शुरू किया। इस बारे में मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी इंदुकांत तिवारी ने बताया कि इस सुविधा से अधिवक्ताओं को भी सहूलियत होगी।
जिसमें ऐसे पक्षकार जो गरीब हैं, जिनके पास मोबाइल नहीं है, ईमेल नहीं है, यहाँ पर उपस्थित होकर अपने मामले का विवरण बताकर उनके मामले में क्या कार्यवाही की जा रही है, किस प्रक्रम पर है या क्या आदेश निर्णय पारित किए गए हैं, उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIR News ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। देश में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या उत्तरोत्तर बढ़ने के कारण इस महामारी की विकरालता बढ़ती जा रही है और पिछले 24 घंटों के दौरान संक्रमण के रिकॉर्ड सात हजार चार सौ छियासठ नए मामले सामने आने से मरीजों की कुल संख्या एक लाख पैंसठ हजार सात सौ निन्यानवे पर पहुँच गई है। अब तक इकहत्तर हजार एक सौ छह लोग स्वस्थ भी हो गए हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या साढ़े सात हजार तक पहुँच गई है, जबकि इनमें से चार हजार पचास लोग स्वस्थ हो चुके हैं। Indore जिले में कोविड नाइन्टीन के संक्रमितों की संख्या तीन हजार तीन सौ चवालीस तक जा पहुँची है। अब तक एक हजार छह सौ तिहत्तर संक्रमितों को स्वस्थ होने पर अस्पताल से छुट्टी भी दी जा चुकी है। Bhopal में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर एक हजार तीन सौ पिचानवे हो गई है। वहीं अब तक नौ सौ तीन कोरोना संक्रमित स्वस्थ हो चुके हैं। उज्जैन जिले में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़कर छह सौ अट्ठावन हो गया है। जिलों में अभी तक सात हजार से अधिक लोगों के सैंपल जांचे गए हैं। अब तक छह सौ अट्ठावन पॉजिटिव पाए गए हैं और उनमें से तीन सौ दो को इलाज के बाद घर भेज दिया गया है। सागर में आज बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज से प्राप्त जानकारी के अनुसार 24 मरीजों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं सागर कलेक्टर दीपक सिंह ने आबकारी विभाग की कार्रवाई में राजसात हुए वाहनों को एम्बुलेंस के रूप में उपयोग करने के निर्देश दिए हैं। अनूपपुर जिले में दो प्रवासी श्रमिक कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। ये दोनों श्रमिक पहले से ही जिले के दमेहड़ी गाँव स्थित क्वारंटीन सेंटर में रह रहे थे।
मंदसौर में कोरोना हॉटस्पॉट बन चुके गुदरी क्षेत्र में अधिकारियों ने दौरा किया। उधर बैतूल में तारा निवासी कोरोना संक्रमित पैंतीस और पचपन वर्षीय व्यक्ति आज कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए और अपने गृहग्राम तारा पहुंचे। पन्ना में दो और कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। जिले में अब संख्या बढ़कर छह हो गई है। नीमच जिला अस्पताल में आज से कोरोना सैंपल जांच की सुविधा शुरू हो गई है। सांसद सुधीर गुप्ता ने इसका लोकार्पण किया। राजगढ़ कलेक्टर नीरज कुमार सिंह जिले में स्वास्थ्य सुविधाओं को और अधिक सुदृढ़ बनाने के उद्देश्य से आज जिला चिकित्सालय और खिलचीपुर अस्पताल का उन्होंने निरीक्षण किया। कोरोना वैश्विक महामारी के कारण लॉकडाउन में जहां कुछ लोग पलायन कर रहे गरीब मजदूरों को मुफ्त में खाने पीने का सामान दे रहे हैं और उन्हें आर्थिक मदद कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर प्रदेश के देवास की एक शिक्षिका ने चिलचिलाती गर्मी में इन मजदूरों के बीच सुबह से शाम तक मुफ्त सैनिटरी पैड बांटने का एक अनोखा अभियान शुरू किया है। शिक्षिका ज्योति देशमुख ने गरीब महिला मजदूरों को पिछले एक सप्ताह के भीतर दस हजार से अधिक सैनिटरी पैड वितरित किए हैं।
कि ये तो दिनों हफ्तों चल रही हैं, तो ये महिलाएं क्या करेंगी। इस काम में मेरे साथ आए मेरे मित्र बहादुर पटेल और मेरा बेटा वैभव। हम तीनों रोज जाते हैं और सैनिटरी पैड्स इन महिलाओं को बांटते हैं।
छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत प्रमोद कुमार जोगी का आज दोपहर बाद रायपुर में निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे और 9 मई को उन्हें दिमाग में सूजन और दिल का दौरा पड़ने के बाद एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वर्तमान में श्री जोगी छत्तीसगढ़ के मरवाही विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। Madhya Pradesh से अलग होकर छत्तीसगढ़ राज्य बनने के बाद नवंबर सन 2000 में वे राज्य के पहले मुख्यमंत्री बने थे और दिसंबर 2003 तक इस पद पर बने रहे, जब राज्य में पहली बार हुए विधानसभा चुनाव में Congress की हार हुई थी। श्री जोगी ने जून 2016 में Congress छोड़ दी थी और जनता Congress छत्तीसगढ़ के नाम से एक नई क्षेत्रीय पार्टी का गठन किया था। राज्य में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी ने पांच सीटें जीती थी। श्री जोगी के पुत्र अमित जोगी ने ट्वीट कर जानकारी दी कि उनका अंतिम संस्कार उनकी जन्मभूमि गौरेला में कल होगा। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan सहित प्रदेश के कई नेताओं ने उनके निधन पर दुख व्यक्त किया है। अब बात मौसम की। प्रदेश में भीषण गर्मी के बीच आज मौसम के तेवर नरम पड़ गए और कई स्थानों पर धूल भरी आंधियों के साथ बारिश भी हुई। भिंड और सीधी में तो ओले भी गिरे। Bhopal में भी लोगों को आज कुछ राहत मिली। वहीं दतिया, छतरपुर, सतना, रीवा, पन्ना, अशोकनगर सहित कई स्थानों पर आंधी के कारण पेड़ गिर गए। छतरपुर में बिजली गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई। कटनी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि यहां आज शाम तेज आंधी और तूफान के कारण जिला मुख्यालय सहित ग्रामीण क्षेत्रों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। बारिश से जिले में चल रहे तेंदूपत्ता संग्रहण में व्यवधान उत्पन्न हुआ है। उधर शहडोल जिले में तेज गर्मी पड़ रही है। दिन का अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने कोरोना महामारी के कारण इंडियन स्कॉलास्टिक असेसमेंट यानी इंडसेट परीक्षा 2020 स्थगित कर दी है। इंडसेट भारत में छात्रवृत्ति के साथ अध्ययन करने के लिए विदेशी छात्रों के लिए ऑनलाइन परीक्षा है। प्रवासी श्रमिकों को लेकर प्रदेश से तीन विशेष ट्रेन पश्चिम बंगाल जाएगी। दो जून को Bhopal और Indore से और छह जून को रतलाम से ये ट्रेन जाएगी। बड़वानी जिले के पाटी थाना क्षेत्र में आज पिकअप वाहन पलट जाने के चलते तीन लोगों की मृत्यु हो गई और इकतीस अन्य घायल हो गए। मंदसौर के भानपुरा थाना क्षेत्र के गाँव सुजानपुरा में चंबल नदी किनारे नहा रहे एक व्यक्ति की मगरमच्छ के हमले से मौत हो गई और बैतूल जिले में मिट्टी की खदान धसकने से आज तीन लोगों की मौत हुई है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने तुलसी के बीज और मशरूम सहित तेईस लघु वन उत्पादों को न्यूनतम समर्थन मूल्य सूची में किया शामिल। टिड्डी दलों पर नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार ने ड्रोन के साथ हेलीकॉप्टर से कीटनाशकों के छिड़काव का लिया निर्णय। मुख्यमंत्री ने कहा, विद्यार्थियों का भविष्य तभी खतरे में होगा जब उनकी परीक्षा रद्द कर जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। प्रदेश में कोविड नाइन्टीन के साढ़े सात हजार मरीजों में से अब तक चार हजार से ज्यादा हुए स्वस्थ, वहीं देश में डेढ़ लाख से ज्यादा कोरोना संक्रमित। और छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत प्रमोद कुमार जोगी का रायपुर में निधन, कल गौरेला में होगा अंतिम संस्कार। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।